Neha Singh Rathore के बारे में क्या कहेंगे?
कौन Neha Singh Rathore? मेरी एक दोस्त है जो मेरे साथ पढ़ाई की है, अच्छी लड़की थी Neha Singh Rathore.
हम्म।
मेरी जो दोस्त जो मेरे साथ पढ़ाई की है वो, अब आप कौन सी Neha Singh Rathore की बात पूछ रहे हैं वो बता दीजिए।
Neha Singh Rathore लोक गायिका हैं, बड़ी फेमस है, मैंने भी कई बार उनका इंटरव्यू किया है।
वहीं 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 जो किसी का तलवा चाट के आगे बढ़ी हैं और कहती हैं खेसारी लाल यादव को लुच्चा लफंगा। आप बताइए, वो वीडियो जाके देखिए, फिर आपको जो है आप लोक गायिका कहने में आपको शर्म आएगा। खेसारी लाल यादव को लुच्चा लफंगा कही है, आप जाके देखिए यूट्यूब पे वीडियो।
वो अक्सर वीडियोस डालती हैं।
खेसारी लाल यादव, सुनिए ना, खेसारी लाल यादव ने किसी का तलवा चाटा नहीं, किसी पार्टी का बात किया खेसारी लाल यादव ने नहीं। वो अपने दम पे जो है दूध बेच के जो है बिहार के भोजपुरी इंडस्ट्री के जो है सुपरस्टार बने, अच्छे गायक बने, और उनको लुच्चा लफंगा कहती है Neha Singh Rathore, ये लोक गायिका जो है। क्या इनको, इनको इतना अधिकार दिया गया है कि ये सबको गीत के माध्यम से गरियाते रहे? इनको इतना अधिकार दिया गया है? बताइए। ये बोलती है कि यूपी में का बा, यूपी में नोएडा बा जहां पे बैठ के आप हमारा इंटरव्यू ले रहे हैं, यूपी में नोएडा बा जहां पे वो आके जो है टीवी चैनलों पे बैठ के इंटरव्यू देती है।
कोई व्यक्ति अगर क्रिटिसाइज करे तो वो बुरा हो जाएगा।
आप क्रिट नहीं, पूरे स्टेट का नहीं कर सकते हैं आप, पूरे देश का नहीं कर सकते हैं आप, किसी व्यक्ति का कर सकते हैं, किसी संगठन का कर सकते हैं। क्या हम, हम यूपी को जो है हम गलत कहें, हम बिहार को गलत कहें, पूरे बिहार को गलत कहें, पूरे देश को गलत कहें?
व्यक्ति इसमें गलत क्या है? यूपी में काबा, बिहार में काबा, इस इन शब्दों में क्या गलत है?
हाँ, आ, इस इन शब्दों में क्या अच्छाई है बता दीजिए।
नहीं, काबा का आप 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 ज़्यादा, क्योंकि आप बिहार से हैं, आप आप अच्छे से अच्छे से श, शब्दों को समझ पाएंगे।
इसमें अच्छाई तो दे, दे एकदम बिहार में जो है बी, बी, बी,
काबा का क्या मतलब है?
देखिए आपको भी समझ में आ रहा है। देखिए जब भगवान आपको दोनों आंख देना तो दोनों आंख से देखिए सही क्या है गलत क्या है, निर्णय कीजिए। किसी का तलवा चाट के आगे बढ़ने का प्रयास ना कीजिए। ये तलवा चाटती हैं और खेसारी लाल यादव को गरियाती हैं। बताइए, जिस शब्दों का इस्तेमाल खेसारी लाल यादव के खिलाफ Neha Singh Rathore ने किया था, उसी शब्दों का इस्तेमाल मैं यहां पे कर दूंगा तो आप बोलिएगा कि भाजपा का manish kashyap युवा नेता जो है अभद्र शब्दों का इस्तेमाल कर रहे हैं। ये दोहरी मानसिकता क्यों, क्यों आजादी दी गई है उनको कि किसी भी पुरुष को गरिया दे? अगर उनको कुछ बोल दिया जाता है तो महिला आयोग को लेटर लिख देती है। भैया वा खेसारी लाल भैया वा कहां से पुरुष आयोग को लेटर लिखेगा? आज तक पुरुष आयोग बना ही नहीं है।
आप तो सपोर्ट कर रहे थे एक टाइम पे मनी नेहा जी को।
किसको? एकदम जब Neha Singh Rathore का बुरा दौर चल रहा था, manish kashyap उनके लिए खड़ा था, लेकिन जब उनका अच्छा दौर आया तलवा चाट के और उन्होंने रंग बदल दिया, तो manish kashyap रंग बदलने वाले लोगों के साथ नहीं खड़ा होता है।
हम्म, हम्म, हम्म,
एकदम जब यूपी पुलिस ने समन दिया था, manish kashyap ने बोला था कि नहीं, नहीं होना चाहिए, हम सारे लीक से हटके जो है Neha Singh Rathore का समर्थन किए थे। और जब manish kashyap जेल में गया तो यही Neha Singh Rathore चैनलों पे बैठ के जो है मेरे खिलाफ बोलना शुरू की, क्योंकि एजेंडा तय था विपक्ष का कि manish kashyap के खिलाफ बोलना है। अरे नेहा, अगर हम आपको बहन माने थे तो आपको भी मुझे भाई समझना चाहिए था। और अगर
क्या बदलाव चाहते हैं इस मंच से बताइए उनको, उनको कोई संदेश।
शब्दों का चयन सही से कीजिए, और नहीं तो जिस प्रकार का शब्दों का चयन आप दूसरे किसी के लिए कीजिएगा, कोई और जो है तीसरा व्यक्ति आपके लिए वैसा ही शब्दों का चयन करेगा, तब सोशल मीडिया पर बैठ के रोइएगा मत। और यूपी में बहुत कुछ बा, बिहार में बहुत कुछ बा और देश में बहुत कुछ बा, दोनों आंख रहते हुए अंधा बनने का प्रयास मत कीजिए, खोलिए। और हाँ बहन, हाथ जोड़ के विनती है, कि तलवे चाट के आगे बढ़ने का प्रयास मत कीजिए, अपनी काबिलियत पे आगे बढ़िए, पूरा देश जो है आपका सम्मान करेगा, वरना देश सम्मान नहीं करेगा।
नमस्कार, मैं हूं मानक गुप्ता। अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक और शेयर जरूर करें और हां, हमें सब्सक्राइब और फॉलो करना ना भूलें ताकि आप देश और दुनिया की कोई खबर मिस ना करें। तो जुड़े रहिए हमारे साथ और देखते रहिए News 24.